Dear students, I am Shashikala Verma, your EVS teacher. Today we are going to start our chapter 6. The chapter name is Plants Around Us. Plants around us means हमारे आसपास के पौधे। हम जहाँ पर रहते हैं हम देखते हैं कि वहाँ पर हमारे आसपास ऐसे बहुत से पौधे हैं जिन्हें हम ज़्यादातर जानते हैं और कईयों को पहचानते भी जानते भी नहीं हैं, उन्हें नहीं पहचानते हैं। तो let's start to get ready. Match the pictures with the names of plants. यहाँ पर एक साइड पिक्चर्स दी हुई हैं, आप देख सकते हैं, और बीच में उनके नेम्स दिए हुए हैं, तो इन्हें आपको मैच करना है। Now first है राइस प्लांट। अब आप सर्च कीजिए कि राइस प्लांट कौन सा है, तो ये है आपका राइस प्लांट। ओके, सेकेंड है कोरिएंडर, तो ये है आपका कोरिएंडर प्लांट। फिर है मैंगो ट्री, तो ये है मैंगो ट्री। फिर है ग्रेप वाइन, तो ग्रेप वाइन किधर है, ये है। ओके, ये ग्रेप्स का प्लांट है। तो इस तरह से हमने मैच कर लिया। चलिए, look at this paragraph. Many plants grow around us. आपने देखा होगा कि हमारे आसपास, हमारे आसपास की जगहों पर बहुत सारे प्लांट्स होते हैं। If we look carefully we find they are all of different shapes and size. यदि हम, यदि हम अपने आसपास देखेंगे तो हम जानेंगे कि हमारे आसपास के जो पेड़ पौधे हैं वो कई अलग-अलग शेप्स और साइज में हैं, है ना, अलग-अलग आ-, आकार में हैं। Some are big and some are small. कुछ तो बड़े हैं और कुछ छोटे हैं। आप देखते हैं, आप कहीं पर भी रहेंगे तो आपके आसपास की जगहों में जो प्लांट्स होते हैं आप देखते होंगे कि बहुत सारे प्लांट्स सब अलग-अलग डिफरेंट शेप्स और साइज़ में रहते हैं, है ना। कुछ बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं और कुछ बहुत छोटे होते हैं। Class assignment, go to your school garden and observe different types of plants. Write the names of any four plants here. यहाँ पर ये लाइन ड्रॉज हैं, फोर लाइन ड्रॉ हैं। इसमें बोला जा रहा है कि आप अपने स्कूल के गार्डन में जाइए और वहाँ पर देखिए और ऑब्जर्व कीजिए कि कौन से प्लांट्स बड़े हैं, किस किस प्रकार के प्लांट्स हैं, है ना। तो यहाँ पर इन फोर प्लांट्स के नेम राइट करने हैं। Now next page, look at this big plant. बोल रहा है आप इस बड़े प्लांट को देखिए। तो इट इज़ अ ट्री, यह ट्री है। क्या है? यह ट्री है। यह जब बड़ा पेड़ होता है, जब बड़ा सा प्लांट होता है तो उसे हम प्लांट नहीं कहते हैं, क्या कहते हैं? पेड़ कहते हैं।
It is a tree, यह एक क्या है, पेड़ है। It has a brown woody stem called trunk. इसमें जो आप देख रहे हैं ये ब्राउन कलर का लकड़ी वुडी है, वुडी एरिया है। ये क्या है, ट्रंक। इसे क्या कहते हैं, ट्रंक, है ना, T R U N C K, trunk. Sorry, इस एरिया को हम T R U N K trunk, है ना, इसे हम ये जितना भी वुडी एरिया है, ये मोटा सा तना, इसे हम लोग स्टेम कहते हैं। बट पेड़ की स्टेम को हम क्या कहते हैं, ट्रंक कहते हैं। यह किस कलर का है, ब्राउन कलर का है, आप देख सकते हैं। It has brown woody stem called trunk. यह, यह स्टेम जो है, जो ब्राउन कलर का है, जो मोटा सा तना है, इसे हम ट्रंक कहते हैं। Okay, it has many branches. इस पेड़ में आप, इसमें तो शो नहीं कर रहा है, बट बड़े-बड़े जो पेड़ होते हैं उसमें बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं, है ना, बहुत सारी इस तरह से ब्रांचेस होती हैं, उसमें बहुत सारी लीव्स भी होती हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि पूरी लीव्स से, उम, आ, ये पेड़ जो है वह ब्रांचेस को ढका हुआ है। It lives for many years, it lives for many years. और इन पेड़ों का जो जीवन होता है वही कई सालों तक होता है, वह कई हजार साल तक जिंदा रहते हैं। ठीक, ये कई साल तक जीवित रहते हैं, जल्दी प्ला-, पेड़ जो है वह जल्दी नहीं मरते हैं। Plants like banyan, peepal, neem and apple are also big plant are called trees, है ना। जैसे कि प्लांट्स में है बनियान ट्री, पीपल का ट्री, नीम ट्री और एप्पल ट्री, ये सब क्या हैं, बड़े पेड़ हैं, है ना, बड़े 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 हैं, बड़े प्लांट्स हैं। इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हम ट्रीज कहते हैं, मीन्स पेड़ कहते हैं। ओके, अब आप इस प्लांट को देख रहे हैं, ये किस चीज़ का प्लांट है, ये रोज़ है ना, रोज़ प्लांट है। अब ये इसे हम ट्री नहीं कहेंगे, इसे प्लांट ही कहेंगे, क्योंकि एक ये प्लांट तो बड़ा होता है, रोज़ का प्लांट बड़ा होता है, लेकिन हम इसे पेड़ नहीं कहेंगे क्योंकि इसके जो ट्रंक स्टम्प्स होते हैं वह हैवी नहीं होते हैं, है ना, सॉफ्ट होते हैं, ग्रीनी होते हैं। This is a cotton plant, इसे बोला जा रहा है यह एक कॉटन प्लांट, प्लांट है। It is a shrub, it is smaller than a tree.
अभी कॉटन प्लांट के बारे में बताया जा रहा है, अभी रोज़ के बारे में भी बताया जाएगा। This is a cotton plant, यह एक कॉटन प्लांट है। इट इज़ श्रब, यह एक श्रब है। श्रब मीन्स झाड़ी, है ना। श्रब मीन्स क्या होता है? झाड़ी। जो छोटे-छोटे प्लांट्स होते हैं उन्हें हम झाड़ियाँ कहते हैं। It is smaller than a tree, यह क्या, यह पेड़ से छोटे होते हैं, यह पेड़ से छोटे होते हैं। यह कैसे होते हैं? यह पेड़ से छोटे होते हैं। It has a thin woody stem, इनके पास जो स्टेम होती है, इनके पास जो स्टेम मीन्स तना, है ना, इनके पास जो तना है, अब तना किसे कहेंगे? ये आप देख रहे हैं, ये, ये तना है, है ना। पेड़ पर आप देखे थे कि बहुत मोटा तना था, बट आप जो श्रब्स का तना देखेंगे वो पतला होता है, ज़्यादा हैवी नहीं होता है, ठीक। It has a thin woody stem, इनके पास पतला वुडी स्टेम होता है, मतलब पतला तना होता है लकड़ी का। रोज, बेसिल, बेसिल मीन्स होता है तुलसी, तुलसी को हम क्या कहते हैं? Basil. Mehndi and hibiscus are shrubs, जैसे कि ये रोज़ प्लांट, आपने मेहंदी का भी प्लांट देखा होगा, तुलसी तो हर घर में पाई जाती है, है ना। हिबिस्कस मीन्स जिसे आप देवी फूल कहते हैं, रोज बड़े-बड़े फ्लावर होते हैं रेड कलर के, है ना, उसे हिबिस्कस कहते हैं। ये सभी प्लांट्स क्या होते हैं? श्रब्स कहलाते हैं, मीन्स झाड़ी कहलाते हैं। ये झाड़ियाँ कैसे होती हैं? ये पेड़ से थोड़ी छोटी होती हैं। आइए नेक्स्ट पैरा है, this is a rice plant. अब यहाँ पर जो आप देख रहे हैं यह काय का प्लांट है? ये राइस प्लांट है, मीन्स चावल का पेड़ है, चावल का पौधा है। It is a herb and has a thin green stem. यह हर्ब कहलाता है। हर्ब मीन्स, हर्ब मीन्स जिसे हम दवाइयों के रूप में इस्तेमाल करते हैं। चावल को हम ज़्यादा जनरली हम खाते हैं, लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में उसका कुछ दवाइयों के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। यह आयुर्वेदिक दवाई कहलाती है, ठीक। Herb, sorry herbs, herbs means जड़ी बूटियाँ, जैसे कि मैंने आपको बताया दवाइयाँ, है ना, दवाई के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। वैसे ज़्यादातर हम चावल को खाते हैं, तो हर्ब्स मीन्स होता है जड़ी बूटियाँ।
And has thin green stem. इनका स्टेम कैसे होता है? पतला होता है, ग्रीन कलर का होता है। It lives only for one season. इसका जीवन सिर्फ एक ही सीजन में होता है, है ना। इसका जो लाइफ होता है, इसकी जो लाइफ होता है, इसका जीवन जो होता है वह एक ही सीजन में होता है। Small plants like grass, tomato and brinjal are also herbs. Small plants में जैसे जो छोटे मोटे छोटे छोटे जो प्लांट्स हैं, जैसे कि ग्रास, टमाटो मीन्स टमाटर, ब्रिंजल मीन्स बैंगन या भाटा, आर ऑल्सो हर्ब्स। ये भी सब क्या कहलाते हैं? हर्ब्स कहलाते हैं। ओके, ये क्या कहलाते हैं? हर्ब्स कहलाते हैं। नाउ हॉट्स में क्वेश्चन है, look at this question, find out the definition of perennials, biennials and annuals. यहाँ पर इनकी डेफिनेशन बताना है पेरिनियल्स, बाइनियल्स एंड एनुअल्स की। पेरिनियल्स मीन्स होता है बारहमासी, जो हमेशा होता रहता है, ठीक, जो ऑल टाइम होता है, हर एक सीजन में होता है, उसे बारहमासी मीन्स पेरिनियल्स कहते हैं। बाइनियल्स मीन्स होता है द्विवर्षीय, यह साल में दो बार होता है। एंड एनुअल, एनुअल मीन्स होता है सालाना, वार्षिक, है ना, मीन्स यह साल में एक बार होता है। ओके, तो आइए हम इनकी इसकी डेफिनेशन देखते हैं। ये देखिए पेरिनियल्स, पेरिनियल्स की डेफिनेशन है, a perennial is a plant that lives for more than two years. Perennials एक प्लांट है जिसका जीवन सिर्फ दो सालों का होता है, है ना, जो दो साल तक ही जीवित रहते हैं। इसका प्लांट जो होता है सिर्फ दो साल तक जीवित रहते हैं और ये बारह महीना फल फूल देते हैं। बाइनियल्स, बाइनियल्स द्विवर्षीय, जैसे बताइए, जो साल में दो बार हमें फ-, अ, देते हैं। क्या देते हैं? जो जिस चीज़ की हम खेती करते हैं, है ना, तो कुछ ऐसी खेतियाँ होती हैं, अनाज होते हैं जो हमें साल में एक ही प्लांट, साल में दो बार हम उसको कर सकते हैं। A biennial is a plant which requires two years to complete its life cycle, है ना। इसका जीवन जो होता है, इसका दो, दो साल तक ही ये जीवित रहता है और दो साल तक हमें यह फल देता है। Annuals, these are the plants that perform their entire life cycle within a single growing season. Annual means होता है ये ऐसा प्लांट है, है ना, ये प्लांट्स ऐसे होते हैं कि ये साल में सिर्फ एक ही बार ये उगते हैं, है ना, ये साल में एक बार ही हमें फल देते हैं, उसके बाद इनका लाइफ जो होता है ख़त्म हो जाता है। ओके, नेक्स्ट पैरा है हॉट्स के नीचे आप देख रहे हैं। This is a many plant, this is a sorry money plant. यह क्या है? यह मनी प्लांट है। इसे हम क्या कहते हैं? मनी प्लांट। ठीक, क्या कहते हैं? मनी प्लांट। ये सब सभी लोग इसको क्या कहते हैं कि शो प्लांट के रूप में इसे घर पर लगाते हैं। तो इसे क्या कहते हैं हम? इसे मनी प्लांट कर, कहते हैं। और सब लोग, ज़्यादातर लोग आप देखे होंगे सब अपने घरों पर इसे लगाते हैं। It has a weak stem. इसकी जो स्टेम होती है वह कैसी होती है? वीक होती है, मीन्स कमज़ोर होती है। ये आप देख रहे हैं इसकी स्टेम ऐसे कर्ल करके चढ़ी हुई है। यह एक स्टिक पर इसी तरह इसको, इसको ये मनी प्लांट के प्लांट को ना सहारे की ज़रूरत होती है। इसको किसी न किसी का सहारा देते हैं तभी ये ऊपर, ऊपर बढ़ते जाता है। It can not stand straight. यह सही, यह सीधे खड़ा नहीं हो पाता है, है ना। यह स्ट्रेट नहीं जाता है, ये ऐसे ही कर्ल करते हुए किसी के सहारे ऊपर जाता है। इट इज़ अ क्लाइंबर. इसे हम क्या कहते हैं? क्लाइंबर कहते हैं। ऐसे प्लांट्स, ऐसे प्लांट्स, ऐसे बहुत सारे प्लांट्स होते हैं मनी प्लांट्स की तरह, जो फलदार प्लांट्स भी होते हैं, है ना। वे क्या करते हैं, ऊपर चढ़ते हुए जा, उनको थोड़ा सा भी सहारा मिल जाता है तो वो ऊपर चढ़ते हैं, है ना। तो जो ऊपर चढ़ते हैं ऊपर, जैसे ग्रैप्स है, ये भी ऊपर, इसको भी सहारे की ज़रूरत होती है, कुछ ऐसी चीज़ें सपोर्ट लगा देते हैं तो क्या कहते हैं, यह ऊपर फैल जाता है। तो ऐसे कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो ऊपर चढ़ते हैं, है ना, सहारे से ऊपर चढ़ते हैं और ये नीचे नीचे नहीं फैलते हैं। इसे ऐसे प्लांट्स को हम क्लाइंबर कहते हैं। ठीक, क्लाइंब मीन्स ऊपर चलना। It needs some support such as a stick, frame और अनदर प्लांट टू ग्रो अपवर्ड्स, है ना। इसमें क्या कह रहा है, इसे कुछ सपोर्ट की ज़रूरत होती है, जैसे कि स्टिक या फिर धागे या रस्सियों से फ्रेम बना दो, और कुछ और दूसरे कुछ प्लांट्स भी होते हैं, है ना, जो ऊपर की तरफ बढ़ते हैं और फिर वे ऊपर की तरफ ही जा कर के बढ़ते हैं और फल भी, कुछ प्लांट्स हमें फल भी देते हैं। Like it the pea plant and the grape vine are also climber. Pea means मटर, मटर का पौधा और, अ, जैसे कि मैं अभी बताई ग्रेप वाइन मीन्स ग्रेप्स, है ना, अंगूर, ये भी क्या होता है, ये भी क्लाइंबर है, है ना। इन्हें भी सपोर्ट की या फ्रेम की ज़रूरत होती है। डिड यू नो, क्या आप जानते हैं, though the banana plant is very tall, it is not a tree, it is a herb, it is the largest herb on the earth.
क्या आप जानते हैं though the plant is very tall, क्या आप जानते हैं कि बनाना प्लांट, बनाना मीन्स केला, केले का जो प्लांट है वह बहुत ऊँचा होता है, है ना। बट यह ऊँचा तो होता है लेकिन हम इसे ट्री नहीं कहते हैं, it is not a tree. यह ट्री की तरह इसका जो स्टेम होता है वह बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होता है, इसीलिए हम इसे ट्री नहीं कहते हैं। क्या कहते हैं? प्लांट कहते हैं। इट इज़ अ हर्ब, यह भी एक जड़ी बूटी के रूप में प्रयोग किया जाता है, यह भी एक हर्ब है। It is the largest herb on the earth, यह हमारी धरती पर सबसे, अ, बड़ा और, अ, सबसे बड़ा प्लांट है जो हर्ब के रूप में इस्तेमाल किया जाता है या यूज़ किया जाता है। Okay, this is a pumpkin plant. आप देख रहे हैं यह पंपकिन का प्लांट है, है ना। पंपकिन मीन्स कुमड़ा, और लोग इसे कद्दू भी कहते हैं, कुमड़ा कहते हैं। It has a weak stem, इसकी भी स्टेम कैसी होती है? वीक होती है, आप देख रहे हैं, ये देखिए इसकी भी स्टेम जो है वीक है, ये फैली हुई स्टेम है, आप देख सकते हैं। मैं आपको इसे जूम करके दिखा रही हूँ, ठीक। इसकी स्टेम जो है, एक सेकेंड, अरे सॉरी, ये स्टेम्स आप देख रहे हैं, ये फैली हुई हैं, ये कैसी हैं? बहुत ही वीक हैं। क्या हैं? कमज़ोर हैं। कैसी हैं ये? कमज़ोर हैं। इनके जो स्टेम्स होते हैं वो भी वीक होते हैं। So it can not stand erect, है ना। ये, ये, ये क्या, ये भी खड़े नहीं हो सकते हैं। ये, ये जो पंपकिन प्लांट होता है यह खड़ा नहीं होता है, ना कि ये सीधे बढ़ता है। यह कहता है so it can not stand erect. ये ऐसे प्लांट है, इन्हें सीधे खड़ा नहीं किया जा सकता है ना, क्योंकि एक तो इनके जो फल होते हैं, जो फ-, फल होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, ये क्या होते हैं, साइज़ में काफ़ी बड़े होते हैं और ये ऊपर की तरफ नहीं चढ़ते हैं, ये नीचे ही नीचे फैलते हैं। ये कैसे होते हैं? ये नीचे ही ग्राउंड पर ही फैल जाते हैं। It creeps along the ground so it is called a creeper, है ना। यह नीचे ही फैलते हैं, यह नीचे ही जैसे सांप रेंगता उस तरह ये नीचे फैल जाते हैं, चलता है, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, क्रीपर कहते हैं। इस प्लांट, इस तरह के प्लांट को क्या कहते हैं, creeper. Sweet potato and watermelon plant are also creeper, creepers. Sweet potato means कांदा, जिसे आप कांदा कहते हैं, अ, ठीक। And watermelon, watermelon means, uh, तरबूज, जिसे कलिंद्रा भी कहते हैं। ये सब प्लांट्स क्या होते हैं, ये क्रीपर होते हैं, ये नीचे ही फैलते हैं, ये ऊपर, ऊपर, अ, क्लाइंबर प्लांट्स की तरह नहीं चढ़ते हैं। Okay, now hots, creeper can not climb on the support because their fruits are very heavy. Creeper plant जो होता है इसे किसी चीज़ की, इसे यह ऊपर नहीं चढ़ता है और इसे सपोर्ट की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि इसके फल जो होते हैं काफ़ी हैवी होते हैं, जैसे कि मैं इसके पहले आपको बता चुकी हूँ। Okay, now next para, it is a lotus plant. अब आप देख रहे हैं ये प्लांट जो है लोटस का प्लांट है। Lotus means Kamal. It has a soft stem. इसकी जो स्टेम होती है, आप देख रहे हैं स्टेम्स जो हैं, इसकी स्टेम्स भी होती हैं, वह कैसी होती हैं, सॉफ्ट होती हैं। आपने तो कमल की डंडी की सब्जी भी खाई होगी, कुछ लोग कमल की डंडी की सब्जी खाए होंगे जिसे काटने पर भिंडी के आकार का अंदर साइज दिखता है। जैसे भिंडी में लेडी फिंगर जो होता है जिसे हम कट करते हैं तो उसमें कुछ शेप्स हल्के छोटे-छोटे सर्कल्स बने हुए थे, सेम इसी तरह से लोटस स्टेम में भी होता है, है ना। ये भी सॉफ्ट होती हैं। इट लाइव्स इन वाटर, है ना। ये इनका जीवन किस में होता है, इनका जीवन पानी में होता है। यह, यह पानी में निकलते हैं। Water lily and water hyacinth also live in water. Hyacinth and water lily, है ना, एक लिली प्लांट होता है, लोटस को हम वाटर लिली भी कहते हैं, ठीक है। लिली प्लांट आपने देखा होगा, लिली फ्लावर, तो इस तरह से ये भी, बट लोटस का जो शेप होता है वो काफ़ी, बड़ा फ्लावर होता है और ये दिखने में काफ़ी सुंदर होता है, so beautiful. Water lily and water hyacinth also live in water, है ना। यह क्या है, ये जो प्लांट्स होते हैं ये कहाँ पर रहते हैं, ये पानी में ही होते हैं, इनका जीवन पानी में ही फलता फूलता है। Such plants are called water plants और एक्वेटिक प्लांट्स। ऐसे प्लांट्स को हम वाटर प्लांट या फिर एक्वेटिक प्लांट्स कहते हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट आप देख रहे हैं एक कांटेदार वृक्ष है, कांटा कांटे कटीला प्लांट है। इसे हम क्या कहते हैं, this is a cactus plant. यह कौन सा प्लांट है, यह कैक्टस प्लांट है, है ना। ऐसे इन, इनकी पत्तियों में क्या होते हैं, कांटे होते हैं। ये जो ऐसे ऐसी हल्की सी ये जो ब्रांचेस दिख रहे हैं इनमें सब कांटे होते हैं और इसमें वाटर भी बहुत होता है। इट हैज़ थॉर्न्स, इसे हम, यह थॉर्न्स है, क्या है ये, थॉर्न, ओके, इनके पास क्या होते हैं? कांटे होते हैं। क्या होते हैं इनके पास? कांटे होते हैं। आप देख रहे हैं ये छोटे-छोटे कांटे आपको दिख रहे होंगे, है ना। तो in it has thorns. These plants live in desert, है ना। ये सभी प्लांट्स सूखी जगह पर और रेतीली जगह पर होते हैं। These plants live, live in desert and dry places as they can live without water and many days, है ना। ये कई दिनों तक, यह कई दिनों तक बिना पानी के जीवित रह सकते हैं। ठीक, उसके बाद क्यों? क्योंकि ये प्लांट्स होते हैं जो, ये ऐसे प्लांट्स होते हैं, कैक्टस प्लांट ऐसा होता है जो कि अपने लीव्स में, अपने पूरे प्लांट्स में क्या करता है, पानी को स्टोर करके रखता है और ये कई दिनों तक बिना पानी के ज़िंदा रह सकता है। इसीलिए इस तरह के प्लांट्स जो होता है रेतीले और सूखी जगह पर पाए जाते हैं। Acacia, acacia gum tree, acacia means होता है बबूल, है ना। अकेसिया मीन्स क्या होता है? बबूल। यह क्या है? बबूल का पेड़ है। Gum tree, babul and date palm are also desert plant. बबूल का पेड़ है ना, अकेसिया मीन्स बबूल होता है। गम ट्री, इसे गम ट्री मतलब गोंद का पेड़ भी कहा जाता है। Babul and date plant, date palm, है ना। ये सारे प्लांट्स ये भी कहाँ पाए जाते हैं? डेजर्ट मीन्स जहाँ पर रेत होता है, सूखी जगह होती हैं, रेगिस्तानों में ये ज़्यादातर पाया जाता है। Okay students, class assignment, look at, look around and write 5 things that are made of plants. आप अपने चारों ओर देखने, देखिए, आसपास देखिए कि आपके आसपास की जगह में कौन-कौन से प्लांट्स हैं और ऐसे 5 प्लांट्स के नाम यहाँ पर लिखिए। ठीक, 5 things that are made of plants. Okay students, thank you everyone.